हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे YouTube channel Tauhid physics classes पे। तो जैसा कि कल से हम लोग नया टॉपिक स्टार्ट कर लिए हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी, है ना। करंट इलेक्ट्रिसिटी में हम लोग इलेक्ट्रिक करंट का इंट्रोडक्शन देखे, वहाँ पे हमने पढ़ा कि इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट का फॉर्मूला क्या होता है और उससे कुछ क्वेश्चन किए थे। तो आज हम करंट इलेक्ट्रिसिटी का नया लेक्चर लेकर के आए हैं और यहाँ पे हम लोग आज के लेक्चर में बेसिकली पढ़ने वाले हैं कि किसी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो करता है। जब हम उसको कोई इलेक्ट्रिक फील्ड से नहीं जोड़ेंगे तब कैसे फ्लो करता है, और जब हम किसी इलेक्ट्रिक फील्ड से जोड़ देंगे तब कैसे फ्लो करता है। यानी कि यहाँ पे हमने Drift Velocity को डिस्कस करेंगे हम लोग। अगर आप Drift Velocity का नाम सुने हैं तो आज हम पढ़ने वाले हैं Drift Velocity क्या होता है। तो उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक पढ़ेंगे Current Density के बारे में। तो टॉपिक का नाम क्या है? Current Density। ये एक छोटा सा टॉपिक है जो लिंक है इलेक्ट्रिक करंट से। ये किससे लिंक है? इलेक्ट्रिक करंट से लिंक है। तो असलियत में <clears throat> इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट का जितना यूज नहीं है, अगर देखा जाए तो फिजिक्स से में इंपॉर्टेंस की बात करें तो जितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस Current Density का है ना, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिक करंट का भी नहीं है। यानी ठीक तुम इस तरह से समझ सकते हो कि घर में बेटा से ज़्यादा दामाद का होता है ना इज्जत, तो वैसे ये है इलेक्ट्रिक करंट बेटा है और Current Density क्या है, दामाद है। तो पूरे फिजिक्स में सबसे ज़्यादा इज्जत Current Density को मिला है, इलेक्ट्रिक करंट को नहीं मिला। जबकि Current Density इलेक्ट्रिक करंट का ही टर्म है। हम लोग इलेक्ट्रिक करंट को पढ़ते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट, करंट जो होता है वो अदिश राशि है। इलेक्ट्रिक करंट क्या है, विद्युत धारा क्या है, अदिश राशि है। लेकिन कई सारे ऐसे हमारे पास मतलब केसेस आते हैं जहां पे हमको कि सदिश राशि की जरूरत पड़ती है। एक ऐसा टर्म होना चाहिए इलेक्ट्रिक करंट में जो कि सदिश होना चाहिए, मतलब इलेक्ट्रिक करंट के टर्म में एक सदिश राशि की आवश्यकता पड़ जाती है। तो इसलिए हमने एक डिफाइन किया है, एक ऐसी क्वांटिटी को डिफाइन किए हैं जो कि सदिश राशि है, और वो क्या है, Current Density। तो जैसे कि हम आगे हम एक एग्जांपल से बताते हैं कि ओम्स लॉ जैसे हम पढ़ेंगे तो ओम्स लॉ में हम लोग सिंपल पढ़े हैं टेन क्लास में, Ohm's law V is equal to क्या होता है, I R. लेकिन कई जगह ऐसा है जहां पे जैसे V is equal to I R जो इतना स्ट्रांग नहीं माना गया है ओम्स लॉ को, है ना। ओम्स लॉ अगर ट्वेल्थ क्लास में हम लोग पढ़ेंगे तो यहाँ पे पढ़ेंगे J is equal to sigma into E। ये ओम्स लॉ जो है, ये वाला जो फॉर्मूला है ना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ये ह-, कई जगह पे जाकर के यूज होता है। अभी तो आपको उतना दिखेगा नहीं, लेकिन आगे जाकर के जब हम एडवांस फिजिक्स पढ़ते हैं तो वहां पे इस फॉर्मूला का ज़्यादा इस्तेमाल है, इसका कोई इस्तेमाल नहीं, मतलब कम इस्तेमाल है, ज़्यादा इस्तेमाल इसका है जे बराबर सिग्मा ई। जहां पे जे जो है ना Current Density, इस फॉर्मूला में आपको कहीं पे करंट नहीं दिख रहा है, तो ये जे क्या है, Current Density है। तो आपको समझ आ रहा होगा। तो ऐसे कई सारे ऐसे टर्म्स हैं जहां पे हम लोग करंट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, किसका इस्तेमाल करते हैं, Current Density का। तो ये इंपॉर्टेंट है ना। चलिए, तो Current Density क्या होता है इसको हम डिफाइन कर लेते हैं एक बार कि किसी चालक, किसी चालक के प्रति एकांक क्षेत्रफल से होकर गुजरने वाली विद्युत धारा को धारा घनत्व कहते हैं। देखो यहाँ पे एक चीज और आ रहा है ना, नाम से आपको मिसअंडरस्टैंड नहीं होना चाहिए कि डेंसिटी अगर यहाँ पे है, डेंसिटी, जैसे डेंसिटी जब हमारे मन में आता है, है ना, जब भी हम सुनते हैं डेंसिटी, तो डेंसिटी का सीधा सीधा अर्थ हम ये निकालते हैं कि डेंसिटी होगा तो इसका मतलब होना चाहिए मास होना चाहिए, पर वॉल्यूम होना चाहिए, है ना। डेंसिटी का फॉर्मूला भी जानते हैं, द्रव्यमान बटा आयतन होता है। बट यहाँ पे जो डेंसिटी है ना, इसको हम वॉल्यूम से नहीं फाइंड करेंगे, मतलब कि ये डेंसिटी जो है कहीं ना कहीं, मतलब कहीं भी वॉल्यूम से लिंक नहीं है। यहाँ पर जो डेंसिटी हम फाइंड करेंगे वो वॉल्यूम से लिंक नहीं है, बल्कि ये डेंसिटी जो है ना, ये एरिया से लिंक है। किससे लिंक है? एरिया से, क्षेत्रफल से। जैसा कि हम आपको एक एग्जांपल देते हैं, अगर हम पॉपुलेशन डेंसिटी निकालते हैं, पॉपुलेशन डेंसिटी मतलब कि जनसंख्या घनत्व की बात करें हिंदी में, तो जैसे हम दिल्ली की बात कर लें तो दिल्ली में, है ना, दिल्ली में 2011 का जो जनगणना हुआ था, तो उस टाइम में पॉपुलेशन डेंसिटी जो था दिल्ली में 1100, लगभग 1100 है ना, लगभग 1100 पॉपुलेशन था, 1100 आदमी, है ना। ऐसा सोच लो कि 1100 आदमी पर स्क्वायर किलोमीटर पे था, यानी कि एक किलोमीटर स्क्वायर पे 1100 आदमी, यानी सीधा सीधा समझो तो दिल्ली की जो जनसंख्या है 2011, अब तो और ज्यादा बढ़ गया होगा, है ना। तो 2011 के जनसंख्या में ये पता लगा था कि एक किलोमीटर स्क्वायर में, है ना, एक किलोमीटर स्क्वायर में आदमी की जो संख्या है वो कितना है, 1100 आदमी है। एक किलोमीटर, अब आप सोच लो कि अपने चारों तरफ एक किलोमीटर का एक रेडियस बनाओ और उस रेडियस में जो आदमी है वहां पे वो 1100 आदमी है, ठीक है। तो 1100 आदमी पर वन किलोमीटर स्क्वायर पे था। तो ये जो जनसंख्या हम फाइंड करते हैं, तो देखो यहाँ पे क्या है, 1100 आदमी, ये पॉपुलेशन है, है ना, जनसंख्या हमारा है, और ये पर क्या है, किलोमीटर स्क्वायर। तो किलोमीटर स्क्वायर क्या है, एरिया, यानी कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पे जो आदमी होगा उसको हम क्या कहेंगे, आदमी की जनसंख्या घनत्व कहेंगे। उसको क्या कहेंगे हम, जनसंख्या घनत्व कहेंगे। तो जनसंख्या घनत्व हम कैसे निकालते हैं, तो पर एकांक, प्रति एकांक क्षेत्रफल पे आदमी की संख्या। अगर मान लो कि एक मीटर स्क्वायर में या एक किलोमीटर में, क्योंकि हम यहाँ पे निकाल रहे हैं एक किलोमीटर स्क्वायर में कहीं पर का जनसंख्या मान लो कि 500 है, ठीक है, कितना है 500, एक किलोमीटर स्क्वायर में 500 आदमी वहां पे रह रहा है, तो इसका मतलब है कि वहां पे जनसंख्या घनत्व कितना होगा, 500 होगा। तो ठीक उसी तरह से धारा का जो घनत्व निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं हम लोग, एरिया से निकालते हैं। किससे निकालते हैं, एरिया से लिंक है, है ना।
तो चलिए एरिया से लिंक है। अब धारा घनत्व को जे से लिखा जाता है, किससे लिखा जाता है? जे से। तो जे बराबर हो जाएगा आई बटा ए, क्योंकि प्रति एकांक क्षेत्रफल पे जो धारा गुजरेगी उसी को हम क्या कहेंगे? धारा घनत्व कहेंगे। तो धारा घनत्व को जे से लिखते हैं, यहां पे लिख देते हैं कि धारा घनत्व को जे से सूचित किया जाता है। तो धारा घनत्व क्या हो गया? जे से हम लोग इसको लिखते हैं। क्लियर है यहां तक के ना? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहां पर भी एक कंडीशन है कि इलेक्ट्रिक करंट की दिशा, धारा घनत्व हम जहां पर भी निकालेंगे, कहीं पर भी हम किसी एरिया से भी निकाल रहे हैं, तो वहां पर एक कंडीशन क्या है कि विद्युत धारा की दिशा और क्षेत्रफल सदिश, क्षेत्रफल सदिश आपको याद आ रहा होगा, हमने पहले भी पढ़ चुके हैं, अ, गॉस के थ्योरम में आपको वीडियो डाल दिया गया है क्षेत्रफल सदिश का। तो जिसको क्षेत्रफल सदिश समझ में नहीं आ रहा है ना, तो वो जाकर के इलेक्ट्रिक फ्लक्स इंट्रोडक्शन वाले क्लास में जाकर के आप देख सकते हैं। तो क्षेत्रफल सदिश की दिशा और विद्युत धारा की दिशा दोनों समांतर होनी चाहिए, है ना। तो ये अगला पॉइंट है कि क्षेत्रफल सदिश की दिशा और धारा की दिशा दोनों कैसी होनी चाहिए? समांतर होनी चाहिए, दोनों समांतर होनी चाहिए, है ना। जैसे कि हम मान लो कि एक कंडक्टर लेते हैं, इंक लाना फरीद, इंक इंक न न खाली हो। तो जैसे मान लो ये सपोज ये कंडक्टर है और इस कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये सब है ना, इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं, ऐसे करके मूव कर। मान लो इधर हम हायर पोटेंशियल अप्लाई कर दिए और इधर लोअर पोटेंशियल अप्लाई कर दिए, तो इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो होगा, इलेक्ट्रॉन कैसे चलते हैं, हाई से लो की तरफ या लो से हाई की तरफ। तो आंसर है कि इलेक्ट्रॉन लो से हाई की तरफ चलते हैं ना। विद्युत धारा कैसे बहती है, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ। लेकिन नेगेटिव चार्ज जो है, नेगेटिव चार्ज कैसे चलते हैं, लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल की तरफ। तो मान लो सबके सब इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, है ना। इस डायरेक्शन में अगर इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन अगर मूव करेगा तो हम किसी एक प्रॉपर एरिया की बात कर ले, तो अगर देख रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट इस तरफ हो रहा है तो इसका मतलब धारा की दिशा जो होगा वो किधर होगा, इस तरफ होगा, है ना। तो धारा की दिशा इस तरफ होगा। और हम ये प्रॉपर एरिया का यहाँ पे हम मान लो कि यहाँ पे एक कल्पना करते हैं एरिया वेक्टर, सॉरी एरिया का कल्पना करते हैं एक क्रॉस सेक्शन एरिया, ठीक है। अब मान लो कि यहां से ये वाला इलेक्ट्रॉन आएगा और ये ऐसे करके मूव कर लेगा, ठीक है, मूव करेगा इधर इलेक्ट्रॉन तो इधर धारा बन जाएगी। अगर कुछ देर के लिए मान लो कि ये इलेक्ट्रॉन नहीं है बल्कि ये पॉजिटिव आयन है, क्या है, पॉजिटिव आयन है, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो मान लो कि ये प्लस चार्ज है वो इधर मूव कर रहे हैं, प्लस चार्ज है तो इधर लोअर पोटेंशियल कर देते हैं और इधर हायर पोटेंशियल कर देते हैं। तो प्लस चार्जेस सब हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव कर रहे हैं, यानी धारा की दिशा जो है इस तरफ है। धारा की दिशा किधर है? इस तरफ। ये है आपका धारा की दिशा। तो देख रहे हैं धारा की दिशा इधर है। अब हम एरिया वेक्टर की बात करें तो यहाँ पे देख रहे हैं ये सर्कल है, तो इसका एरिया वेक्टर भी किधर होगा? इसी तरफ होगा। तो एरिया वेक्टर की भी डायरेक्शन इधर और धारा की भी दिशा इधर, दोनों का डायरेक्शन क्या है? सेम है। तो दोनों का डायरेक्शन हमेशा सेम होना चाहिए। Current Density को हम जहां पर भी डिफाइन कर रहे हैं, जिस एरिया पर भी डिफाइन करेंगे, वहां पे विद्युत धारा की दिशा और क्षेत्रफल सदिश की दिशा दोनों क्या होना चाहिए? एक दूसरे के समांतर होना चाहिए। या फिर यूं कह लो कि एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड, एरिया और विद्युत धारा के बीच का जो एंगल होना चाहिए वो 90 डिग्री। अगर ये सरफेस है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड है तो दोनों के बीच का एंगल कितना होना चाहिए? 90 डिग्री। लेकिन आप सिंपल ये याद रखो कि क्षेत्रफल सदिश, क्योंकि क्षेत्रफल सदिश आपको निकालने भी आता है, क्षेत्रफल सदिश की दिशा और धारा की दिशा क्या होनी चाहिए? दोनों समांतर होनी चाहिए। लेकिन अगर मान लो कि कहीं पे हम एक ऐसा क्रॉस सेक्शन ले ले, जरूरी तो नहीं है कि हम हर जगह पे ऐसे क्रॉस सेक्शन लेंगे, है ना, हो सकता है कहीं पे ऐसा क्रॉस सेक्शन लेना पड़े। मान लो ये कंडक्टर है आपका और इसमें ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन यहां पे इस बार हमसे बोला जाए कि आप क्रॉस सेक्शन ऐसा बनाइए, ठीक है, थोड़ा झुका हुआ रहना चाहिए, क्रॉस सेक्शन ऐसा सीधा नहीं बल्कि ऐसा झुका होना चाहिए, फ्लैट होना चाहिए, ठीक है। अब आपसे पूछा जाए कि यहां पे Current Density क्या होगा, तो देख रहे हैं धारा की दिशा तो अब भी वैसी है, ये धारा की दिशा, और हम लोग ने पढ़ा है कि धारा की दिशा, धारा क्षेत्रफल सदिश की दिशा और धारा की दिशा क्या होनी चाहिए? समांतर होनी चाहिए Current Density को डिफाइन करने के लिए। लेकिन इस बार देख रहे हैं कि एरिया जो है ऐसे फ्लैट है, तो इसका एरिया वेक्टर क्या होगा? परपेंडिकुलर टू the surface, तो इसका एरिया वेक्टर जो है वो इधर जा रहा है। और इलेक्ट्रिक करंट की दिशा ये है इलेक्ट्रिक करंट और ये है एरिया वेक्टर। तो अब देख रहे हैं दोनों के बीच कुछ ना कुछ एंगल बन जा रहा है, वो, वो एंगल कितना बन रहा है? Theta angle. तो हम लोग को सेम डायरेक्शन में लाने के लिए, इसको सेम डायरेक्शन में, इस एरिया वेक्टर को इस आई के डायरेक्शन में लाने के लिए हम आई का कंपोनेंट निकाल लेंगे एरिया के लिए। तो इसको हम लिख सकते हैं इसके डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, ये ए कॉस थीटा होगा ना। अगर देखो ये वाला ए है और ये एंगल थीटा बना रहा है ना, मतलब ऐसे है, ये ए है और यहाँ एंगल थीटा बन रहा, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा? ए कॉस थीटा, वेक्टर में पढ़ चुके हैं, तो ए कॉस थीटा हो जाएगा। तो सेम डायरेक्शन में लाने के लिए हम लोगों को Current Density J बराबर क्या लिखना पड़ेगा? आई बटा ए कॉस थीटा। क्या लिखना पड़ेगा? आई बटा ए कॉस थीटा। तो अगर एरिया वेक्टर और विद्युत धारा के बीच थीटा एंगल रहेगा तो हम ऐसे करके Current Density निकालेंगे, जे बराबर आई बटा ए कॉस थीटा। अब अगर यहां से हम लोग I find करना चाहें, है ना, विद्युत धारा क्या होगा? आई बराबर तो क्या हो जाएगा? जे into A cos theta, है ना। अब J into A cos theta, और हम लोग को पता है कि विद्युत धारा की अदिश राशि है, तो इसका गुणनफल भी क्या होना चाहिए, अदिश होना चाहिए। तो इसी चीज को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, इसलिए I बराबर J dot A, है ना, ये भी हो सकता है। अब डॉट को जब हटाएंगे तो ए कॉस थीटा आ जाएगा। तो हम सिर्फ फार्मूला आपको बता रहे हैं, देखो ये फार्मूला आपका जे निकालने का, ये आप आई निकालने के लिए फार्मूला लगा सकते हो, आई बराबर vector J dot vector A, क्योंकि डॉट मल्टीप्लीकेशन में क्या आने वाला है, कॉस थीटा आने वाला है, और यहाँ पर भी हमको क्या मिल रहा है, कॉस थीटा मिल रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये सब चीज समझ में आ रहा होगा, जे बराबर क्या होता है, आई बराबर कैसे फाइंड कर लेंगे, आई बराबर जे डॉट ए, यहाँ तक के क्लियर है आपका। ये वाला फिगर भी आपको समझ में आ रहा है कि हर जगह पे क्रॉस सेक्शन सीधा नहीं हो, कहीं पे ऐसा भी हो सकता है, कहीं पे ऐसा भी हो सकता है। इसी को हम इधर से भी घुमा के बना सकते थे तो भी आंसर यही आएगा, जे एम आई बर, जे बराबर आई बाई ए कॉस थीटा। अब अगर हम इसका जे का यूनिट की बात कर ले, यूनिट, तो यूनिट क्या हो जाएगा बाबू, जे का यूनिट, धारा घनत्व का मात्रक क्या होगा, तो देख रहे हैं ये आई बटा ए है, तो आई क्या होता है, विद्युत धारा, तो इसका मात्रक क्या होता है, एम्पियर, तो यूनिट इसका हो जाएगा एम्पियर पर एरिया का क्या होता है, मीटर स्क्वायर, तो एम्पियर पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर हो रहा है यहां तक? अच्छा, डायमेंशन की बात करें अगर हम, डायमेंशन, तो इसका डायमेंशन क्या हो जाएगा, तो एम्पियर का होता है ए और मीटर स्क्वायर का एल स्क्वायर, ऊपर जाएगा तो ए एल माइनस टू, क्या हो जाएगा, ए एल माइनस टू। और थर्ड पॉइंट जो है, ये फर्स्ट पॉइंट था, सेकंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट जो है कि धारा घनत्व कौन सी राशि है, सदिश या अदिश। तो आंसर है थर्ड पॉइंट कि धारा घनत्व जो है वो सदिश राशि है। धारा घनत्व कैसी राशि है, सदिश राशि, और विद्युत धारा कैसी राशि है, अदिश राशि। तो विद्युत धारा को ही सदिश फॉर्म में डिफाइन करने के लिए हम लोग एक नई राशि बनाते हैं, धारा घनत्व है, और ये पूरा धारा घनत्व आपका कंप्लीट हो गया। चलिए, तो इसको आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, फिर आगे हम लोग देखते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अब। तो Current Density आपका कंप्लीट हो गया है ना। तो कल हम जो करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ रहे थे वहां पे इलेक्ट्रिक करंट को जो डिफाइन किए थे, वहां पर हम लोग इलेक्ट्रिक करंट से कुछ क्वेश्चन भी किए हैं और कुछ क्वेश्चन हम अपने Telegram चैनल पे प्रैक्टिस करने के लिए डाल दिए थे। तो अगर अब तक के आप नहीं देखे हैं या फिर नहीं सोल्व किए हैं तो ज़रूर सोल्व कर लीजिएगा, उसका सॉल्यूशन भी हम डाल देंगे। तो उसी तरह से धारा घनत्व आई बर, जे बराबर आई बाई ए से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन रहेगा उस क्वेश्चन को भी हम वहाँ पे टे-, Telegram चैनल पे डाल देंगे। और हमारा Telegram चैनल आपको पता ही है, at the, at the rate Tauhid Physics, है ना, याद रखना at the rate Tauhid Physics।
तो जितना जल्दी हो सके आप इसमें ज्वाइन हो जाइए, अगर ज्वाइन नहीं है तो। और बहुत जल्द टेस्ट होने वाला है फिर से, टेस्ट का डेट अभी डिसाइड नहीं किए हैं, टेस्ट का डेट, डेट भी हम लोग बहुत जल्द डिसाइड कर लेंगे। तो चलिए अब आगे पढ़ते हैं। अब जो टॉपिक आ रहा है ना, अब यहाँ पर से हम समझेंगे कि किसी कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन मूव करता है या फिर ऐसी रहता है, रुका हुआ रहता है, और अगर रुका हुआ रहता है तो क्यों, और अगर मूव कर रहा है तो फिर कैसे मूव करता है, है ना। ये चीज़ों को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले हम देखेंगे फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, एक छोटा सा टॉपिक बनाते हैं, हालांकि ये पूरा का पूरा कहानी है, है ना। फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, अच्छा ब्लैक से लिख लेते हैं, flow of electrons in metal या फिर कंडक्टर ले लो, in conductor without any electric field. आजकल थोड़ा इंग्लिश का बहुत सवाल है मेरे पे, है ना, अगर ज़्यादा इंग्लिश लग रहा होगा तो बताना। तो flow of electrons in conductor without any electric field, यानी कि किसी विद्युत क्षेत्र के एब्सेंस में, विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में किसी कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो करते हैं, है ना। अगर देखें इसको हिंदी में तो इलेक्ट्रॉन्स का, इलेक्ट्रॉनों का चालन या प्रवाह किसी चालक में विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में, क्यों किसी को विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह, इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह। तो इस चीज को हम पढ़ेंगे कि अगर कोई चालक में हम किसी भी विद्युत क्षेत्र नहीं अप्लाई करते हैं, जैसे कि हम कोई लोहा का रड लिए, मार्केट से खरीद के लेके आए लोहा का रड, अभी उसमें हम कोई तार वार नहीं लगाए हैं, या कुछ भी हो, मेटल हो, कोई भी कंडक्टर हो, लोहा हो, तांबा हो, एल्युमिनियम हो, कोई भी कंडक्टर हो, तो उसमें क्या इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं या फिर मतलब किस तरह से नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, रुके हुए रहते हैं या फिर चलते रहते हैं, अगर चलते रहते हैं तो कितने स्पीड से चलते हैं, है ना, चलने का रीजन क्या है, क्यों इलेक्ट्रॉन चलते हैं, उसके पास एनर्जी कहाँ से आता है चलाने के लिए, अगर वो चलते हैं तो किस तरह का मोशन में चलते हैं, वो सारा कुछ देखेंगे। तो हम लोग यहाँ पे क्या-क्या देखेंगे, पहले तो ये पता करेंगे कि इलेक्ट्रॉन्स किस तरह से नम-, अ, किसी कंडक्टर में होते हैं, है ना। सेकंड नंबर में हम लोग ये पता करेंगे कि इलेक्ट्रॉन अगर चलते हैं तो कितने स्पीड से चलते हैं, उसकी स्पीड क्या होती है ना।
रीजन क्या है, इलेक्ट्रॉन्स को मूवमेंट का रीजन क्या है, ये चीज को देखेंगे। चौथा देखेंगे टाइप्स ऑफ मोशन, मोशन का टाइप क्या है। पहले तो ये पता करेंगे कि इलेक्ट्रॉन चल भी रहा है या फिर रुका हुआ है, है ना, मोशन करता है या नहीं करता है। उसके बाद स्पीड देखेंगे, उसके बाद रीजन, उसके बाद टाइप्स ऑफ मोशन। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम किसी भी कंडक्टर की बात करें, मान लो कोई कंडक्टर है ये वाला, ठीक है, और इस कंडक्टर में हम कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं जोड़े या फिर जोड़ भी देंगे हम, सिर्फ हम इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड सिर्फ लगाए हैं, बट इसमें हम बैटरी से नहीं जोड़ें, सिर्फ हम इधर प्लेट ला करके माइनस चार्ज, इधर प्लेट लगाएंगे प्लस चार्ज, तो आपको पता है कि जब किसी भी चालक पे आप विद्युत क्षेत्र अप्लाई करते हैं तो चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान क्या होता है, जीरो। ई नेट क्या हो जाएगा, जीरो। किसी भी चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान क्या होता है, जीरो होता है। क्यों? क्योंकि आप जितना बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड लगाओगे ना, उतना ही, जितना आप बाहर से लगाओगे उतना ये चालक अपने अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस कर लेगा, है ना। अगर आप बाहर से 100 न्यूटन पर कूलम्ब लगाइएगा तो चालक अपने अंदर विपरीत दिशा में 100 न्यूटन पर कूलम्ब बना लेगा और नेट फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो। अगर आप बाहर से किसी चालक पे 1000 न्यूटन पर कूलम्ब लगाओगे तो अंदर भी वो क्या कर लेगा, 1000 बना लेगा। यानी तब तक ये होते रहता है, जितना आप बाहर बढ़ाइएगा उतना ये अंदर बढ़ाते जाएगा और ये प्रक्रिया तब तक चलते जाएगी जब तक ये ब्रेकडाउन ना हो जाए, मतलब ये टूट ना जाए, चालक जल ना जाए, खराब ना हो जाए, है ना, तब तक ये क्या होगा, अपने अंदर इलेक्ट्रो-, इलेक्ट्रिक फील्ड बनाते रहता है। लेकिन अगर मान लो कि हम कोई चालक को किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड से ना जोड़े या जोड़ भी देंगे इस कंडीशन में, तो दोनों केसेस में जो अभी हम बताने वाले हैं वो दोनों केसेस सेम है कि किसी चालक में विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में, कहने का मतलब है कि हम इसमें अगर मान लो कि बाहर से 1000 न्यूटन पर कूलम्ब लगा दिए इलेक्ट्रिक फील्ड, तो क्या फायदा हुआ, हम 1000 लगाए बाहर से और ये अंदर से बना लिया 1000, तो फिर से क्या हो गया, ई नेट जीरो, यानी कि कोई फर्क ही नहीं पड़ा। किसी को हम 1 लाख रुपया दिए है ना, ऐसे करके दिए 1 लाख का चेक और फिर मांग लिए, तो कोई फर्क, कोई उसको कुछ फर्क पड़ेगा, मतलब उसका कोई फायदा होने वाला है, कोई तरह का फायदा नहीं होने वाला। तो उसी तरह से ये है कि इसमें हम 1000 लगा दे, 100 लगा दे, 50 लगा दे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जितना लगाएंगे उतना ये इंटरनल बना लेगा, है ना, अंदर में बनाएगा और नेट फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसलिए हम इसको अनुपस्थिति ही मान लेते हैं कि कोई है ही नहीं, है ना, रहने या ना रहने से कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है इसको। तो हम मान लेते हैं कि ये अनुपस्थिति में है, कोई तरह का इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं जोड़े, कुछ भी नहीं किए, कोई छेड़छाड़ नहीं किए हैं, बस मार्केट से खरीद के लेके आए हैं तांबा का तार या फिर लोहा का तार 1 मीटर, और उसकी बात कर रहे हैं कि उसके अंदर जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, क्या वो इलेक्ट्रॉन चुपचाप बैठे हुए हैं या फिर मूव करते हैं। तो आंसर है कि उसके अंदर जो नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, लगभग किसी भी कंडक्टर के अंदर लगभग लगभग टेन टू the power उनतीस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं 1 मीटर क्यूब वॉल्यूम में।
एक मीटर क्यूब आयतन में किसी भी चालक के अंदर कितना इलेक्ट्रॉन होता है? 10 पे पावर 29 इलेक्ट्रॉन होता है। तो आप सोच सकते हो कि एक मीटर तार में, एक मीटर क्यूब की बात हो रहा है ना, तो एक मीटर तार में कितना इलेक्ट्रॉन्स होगा? 10 पे पावर 29 इलेक्ट्रॉन्स होगा। और ये 10 पे पावर 29 इलेक्ट्रॉन चुप बैठ के है या फिर चल रहा है, इसको स्टडी करते हैं। तो देखो 10 पे पावर जो 29 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो है यहाँ पे, वो सबके सब फ्री इलेक्ट्रॉन्स इसमें मूव करते रहते हैं ना, मतलब बैठ के नहीं रहता, मोमेंट होते रहता है इसका। तो मोमेंट होते रहता है, तो मोमेंट का रीजन क्या है? अरे इलेक्ट्रॉन चलेगा तो उसको एनर्जी कहाँ से मिल रही है? तो आंसर है कि इसको एनर्जी मिलती है हीट के फॉर्म से, है ना, हीट एनर्जी मिलती है। कौन सी एनर्जी मिलती है? हीट एनर्जी। इसी को हम कह सकते हैं थर्मल एनर्जी। क्या कह सकते हैं इसको हम? Thermal energy. तो इसका जो रीजन है, है ना, रीजन जो है इसका, वो कहाँ से मिल रहा, किसके कारण मूवमेंट होता है? थर्मल एनर्जी के कारण। पहले तो आपको ये पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन्स मूवमेंट करते हैं या नहीं करते, तो आंसर है यस, करते हैं मूवमेंट। और मूवमेंट जब करते हैं तो किसके फॉर्म, कहाँ से एनर्जी आता है उसको, तो आंसर एनर्जी कहाँ से आता है उसको? थर्मल एनर्जी से। थर्मल एनर्जी का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लो कि इसको हम रूम टेम्परेचर पर रख दिए, रूम टेम्परेचर यानी कि टेम्परेचर अगर हम रखें 300 केल्विन, तो 300 केल्विन टेम्परेचर पे अगर हम बात करें तो बाहर का टेम्परेचर है 300 केल्विन, अंदर का इसका टेम्परेचर, कंडक्टर का टेम्परेचर कम होता है ना, बाहर का टेम्परेचर ज्यादा तो हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन होता है। और इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मान लो ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स मूव करना शुरू कर देता है। ये मान लो इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहा, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन होगा वो इधर मूव कर रहा होगा, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वो इधर मूव कर रहा है, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहा है, यहाँ पर वाला इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहा है। मतलब इसमें जितने सारे इलेक्ट्रॉन है ना, सब जिधर तिधर मूव करते हैं, यानी जिग जैग अवस्था में। इसको अगर हम सिंपली समझे तो कैसे मूव करता है, ये जिग जैग या फिर रैंडम मोशन होता है। कैसा मोशन होता है? Random motion. तो हम लोग अब इस पे भी चर्चा कर लिए कि टाइप्स ऑफ मोशन कैसा होता है, तो रैंडम मोशन होता है, जिग जैग मतलब जिधर तिधर, है ना। इस इलेक्ट्रॉन का मर्जी हुआ कि हम इधर जाएं, इधर चला किया, फिर वापस मर्जी हुआ कि हम इधर आ जाएं तो इधर आ जाता है, ये इलेक्ट्रॉन का मर्जी हुआ इधर तो इधर, यानी कि इसको जो एनर्जी, जैसे किसी इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलता है हीट के फॉर्म से, थर्मल एनर्जी मिला और इलेक्ट्रॉन भागना शुरू किया, है ना। और ये कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, मतलब जिग जैग, यानी इधर गया, इधर गया, इधर गया, मतलब जैसे मर्जी है वैसे घूमते रहता है, एक दूसरे से टकराते भी रहता है। अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि क्या इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से टकराते रहते हैं, बिल्कुल टकराते रहते हैं, इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से टक्कर मारते रहता है। और ये क्या है, मतलब आपस में इसका कॉलिजन होते रहता है ना, यानी कि हर बार इसका कुछ ना कुछ वेलोसिटी चेंज हो रहा, हर बार ये कभी जीरो वेलोसिटी पे आ जा रहा, फिर ये मोशन स्टार्ट करता है, फिर वापस वहीं पे आ जाता है, तो मतलब रैंडमली है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर आ रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है। अगर आपको रैंडम मोशन समझ में नहीं आ रहा ना, तो हम एक एग्जाम्पल से आपको समझा देंगे, प्रैक्टिकली आपको दिखाएंगे हम रैंडम मोशन क्या होता है। तो पहले ये चीज तो आपको समझ में आ रहा है कि किसी भी चालक में अगर आप विद्युत क्षेत्र नहीं जोड़ते हैं, मतलब मार्केट से खरीद के लेके आए या आसपास में घर में ना लोहा का कुछ दिख भी रहा होगा ना, तो वो लोहा का कुछ भी हो तो उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, नंबर ऑफ, आपने पढ़ते आ रहे होंगे कई, बचपन से आप पढ़ते आ रहे होंगे, जब से आप बचपन से नहीं, मतलब जब से आप कंडक्टर के बारे में पढ़ रहे होंगे तब से पढ़ रहे होंगे कि चालक के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो वो जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, वो चुपचाप बैठे नहीं रहते, वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स मूव करते रहते हैं, घूमते रहते हैं, है ना। ये मोमेंट इसका होते रहता है और वो मोमेंट कैसा होता है, जिग जैग अवस्था में, जैसे मर्जी वैसे, आप जैसे भी सोच लो ना वैसे ही मूव करता है, क्योंकि इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स है, दस पावर उनतीस इलेक्ट्रॉन है। तो जाहिर सी बात है कि आपस में टकराव तो होता ही रहता होगा, कोई इधर जा रहा है इधर, मतलब जैसे मर्जी वैसे मूव करते रहते हैं। और वो भी बहुत हल्के से नहीं, इसकी जो स्पीड होती है ना लगभग ten to the power five metre per second होता है। Ten to the power five समझ रहे हो ना कि अगर इसमें एक हजार और ऐड कर दें तो ये लाइट के स्पीड में आ जाएगा। एक सेकंड में दस पे पावर पांच मीटर चला जाता है, हाँ, दस से पावर पांच लगभग कितना हो जाता है, एक लाख के बराबर हो जाता है। एक सेकंड में एक लाख मीटर, यानी इतना स्पीड से इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, बहुत तेजी से मूवमेंट हो रहा है यहाँ पे। और इस मोशन को हम लोग नाम दिए हैं कैसा मोशन, रैंडम मोशन। तो रैंडम मोशन किसको कहते हैं, तो रैंडम मोशन कहते हैं कि वैसा मोशन जिसका कोई फिक्स पाथ ना हो, है ना, ना तो इसका कोई फिक्स पाथ है ना ही इसका कोई फिक्स डायरेक्शन होता है। जैसे कि हम आपको दिखाते हैं रैंडम मोशन ना, प्रैक्टिकली दिखाते हैं आपको हम कि अगर आप ये अपने से घर पे भी कर सकते हो रैंडम मोशन को देना ही। जैसे मान लो कि एक गिलास ले ली है ना, और ये गिलास आपको दिख रहा होगा, और गिलास में हम थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। तो मान लो कि कुछ देर के लिए गिलास में जो है ये कंडक्टर है, ठीक है। अब इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे ना, देखो इलेक्ट्रॉन ये हम लिए नील उजाला है ना, और इसको हम ला करके इसमें डाल दिए। अब आप देखिए ये नील देखो कैसे पानी में मिल रहा है ना, कैसे इसका मोशन हो रहा है, दिख रहा होगा। देखिए अब ये जो नील है इसका जो मॉलिक्यूल है ना, कैसे मोशन कर रहा है, पानी के साथ मिल रहा है। यहां पे आपको सिचुएशन जो दिख रहा होगा बहुत स्लो स्लो दिख रहा होगा, जबकि इलेक्ट्रॉन्स इतना स्लो नहीं चलते, इलेक्ट्रॉन्स बहुत ही फास्ट चलते हैं। लेकिन जैसे यहां पे देख रहे हैं, अब यहां पर पता लगाना मुश्किल है कि कौन मॉलिक्यूल किधर जा रहा है, है ना, कौन मॉलिक्यूल इधर का मॉलिक्यूल इधर जा रहा है कि इधर जा रहा है कि इधर जा रहा है कि इधर जा रहा है, है ना। तो इसीलिए इस मॉडल को ना इलेक्ट्रॉन्स का गैसियस मॉडल भी कहा गया है, है ना, कि कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स जो चलते हैं तो कई जगह पे कई सारे बुक में गैसियस मॉडल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, है ना, flow of electron in conductor. तो इसलिए तो ये आपको क्लियर हो रहा कि जिस तरह से यहां पे अभी देखो नील कैसे मूव करना शुरू कर दिया, इसके जो मॉलिक्यूल्स थे कैसे पानी में मूव कर रहे हैं, जिधर तिधर मूव कर रहे हैं, है ना, जिधर रास्ता मिल रहा है उधर मूव कर रहा है। तो ठीक उसी तरह से इस मोशन को हम कहते हैं रैंडम मोशन। अब ये जो उजाला है, जो भी नील डाले इसमें पानी में, वो जो मोशन किया है वो रैंडम मोशन, क्योंकि कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं, नहीं कि हम तो डाले थे यहाँ पे बीच में तो उसको जाना चाहिए था नीचे तक, लेकिन वो इधर मूव कर लिया, कोई इधर भी मूव करा होगा, कोई वापस फिर इधर जाने के बाद इधर आया होगा, है ना, इस तरह से इसका मूवमेंट हुआ होगा। कंफ्यूजन है कि कौन किधर मूव किया कोई पता नहीं है ना। तो फिर भी आपको समझना है, पढ़ना है। तो उसी तरह से इसमें इलेक्ट्रॉन्स भी मूव करते हैं, जिधर मर्जी उधर, लाखों करोड़ों के तादाद में, अरबों बिलियंस के तादाद में, ten to the power twenty nine समझ में आ रहा ना, इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स है, किधर कोई कौन मूव कर रहा है कोई पता नहीं है। और इसकी जो स्पीड है वो कितना है, ten to the power five metre per second. तो अब आपको ये याद रखना है कि किसी भी कंडक्टर में अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं अप्लाई करते हैं फिर भी उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो मूव करते रहता है, वो फ्लो करता, चलते रहता है, है ना। ऐसा नहीं कि वो रुका हुआ रहता है, चलते रहता है। तो अगर चलते रहता है तो फिर इसमें करंट क्यों नहीं बनता, है ना। हम लोग कल करंट वाले चैप्टर में पढ़े थे ना कि किसी भी चालक में आवेश की प्रवाह होती है और विद्युत धारा बनता है। तो यहाँ पे तो आवेश चल रहा, तो विद्युत धारा क्यों नहीं, है ना। हम कोई लोहा का छड़ लेके के आते हैं और जब हम उसको छूते हैं तो करंट क्यों नहीं लगता, बिना हम उसको इलेक्ट्रिक फील्ड से जोड़े हुए छूते हैं तो झटका नहीं लगता हमको, क्यों? क्योंकि उसके अंदर तो इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं तो झटका तो लगना चाहिए, लेकिन नहीं लगता। तो उसका रीजन ये है कि अगर मान लो कि कोई इलेक्ट्रॉन्स है ना, कोई इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा होगा, तो ये अगर इधर जाने के बाद I current बनाया तो कुछ ऐसे भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो इधर आ रहे होंगे और वो भी कितना करंट बनाया, आई। तो ये वाला आई इस डायरेक्शन में, ये वाला आई इस डायरेक्शन में, दोनों का डायरेक्शन अपोजिट, जिसके कारण एक दूसरे को वो क्या करते हैं, जीरो कर लेते हैं। और यही प्रक्रिया पूरे कंडक्टर में होता है। कहीं एक आध जगह पे हल्का फुल्का होता भी होगा तो दूसरा इलेक्ट्रॉन क्या है उसको आकर के नष्ट कर देता है। एक करंट बनाया भी तो दूसरा आकर उसको खत्म कर दिया, दूसरा बनाया तो तीसरा आकर खत्म कर दिया। इसलिए इसमें नेट करंट जो होता है, आई नेट जो होता है वो कितना हो जाता है, जीरो। आई नेट जीरो होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स करंट बनाते हैं और एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। तो करंट कैसा बना, जीरो। स्पीड कितनी है इसकी, ten to the power five metre per second. अब अगर हम बात करें कि इलेक्ट्रॉन्स की वेलोसिटी कितनी होगी, इलेक्ट्रॉन्स की वेलोसिटी यानी कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसका वेलोसिटी कितना होगा। तो वेलोसिटी, जैसे कि हम स्पीड की बात करें तो स्पीड कैसे हम डिफाइन करते हैं, तो दूरी और मतलब समय के साथ में ना, कि कितना दूरी कवर करेगा कितना समय लेगा, तो दूरी के साथ में करते हैं। जबकि वेलोसिटी किसके साथ करते हैं, डिस्प्लेसमेंट के साथ में। तो जितने सारे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स हैं ना, उसका अपना प्रॉपर तो बनता है, कुछ ना कुछ वेलोसिटी बनता होगा, लेकिन इसका जो नेट वेलोसिटी है, अगर हम यूं कह ले तो एक इलेक्ट्रॉन्स का भी वेलोसिटी जीरो होता है, क्योंकि ये पता लगाना इंपॉसिबल है यार कि मतलब कौन इलेक्ट्रॉन जा रहा आ रहा है ना, गया। हो सकता है कि ये इलेक्ट्रॉन यहां से स्टार्ट किया होगा अपना मोशन और जाने के बाद वापस यहीं पे आ गया, तो जो कोई भी वेलोसिटी कैसे हम करते हैं ना कि इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है, उसी को हम कहते हैं डिस्प्लेसमेंट। तो इलेक्ट्रॉन यहीं से चलना शुरू किया, वापस यहीं पे आ गया, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो, तो वेलोसिटी भी क्या हो गया इसका, जीरो। तो किसी एक इलेक्ट्रॉन की भी हम वेलोसिटी की बात करें तो वो जीरो, लेकिन ऐसे अगर हम एवरेज वेलोसिटी जो इसका है वो तो जीरो होगा ही। एवरेज वेलोसिटी इसका क्या होता है, जीरो होता है, जीरो, है ना। इसी को हम ऐसे भी देख सकते हैं कि मान लो कि एक इलेक्ट्रॉन्स का वेलोसिटी you one, दूसरे का you to, है ना, तीसरे का अगर मान लो you three, और ऐसे करते करते एन इलेक्ट्रॉन्स है तो यू एन, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं टोटल, तो एन इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो U one plus U two plus U three plus dot dot U N. तो एवरेज वेलोसिटी इसका क्या होगी, यानी ये टोटल जो वैल्यू आने वाला वो कितने के बराबर आने वाला है, जीरो के बराबर आने वाला। तो एवरेज वेलोसिटी जीरो, स्पीड कितना है ten to the power five metre per second, energy का सोर्स क्या है इसका, थर्मल एनर्जी, करंट कितना बनाता है जीरो, टेम्परेचर पे कितना टेम्परेचर पे रखें, सपोज 300 केल्विन टेम्परेचर यानी कि रूम टेम्परेचर, और भी हम टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो हो सकता है इसका स्पीड और बढ़ जाए, क्योंकि इसका एक फॉर्मूला है, हम वो फॉर्मूला आपको बता देते हैं कि कैसे हम निकालते हैं स्पीड को। एक फॉर्मूला बनाया गया, तो इसका एक फॉर्मूला है, यहाँ पे हम लिख देते हैं v is equal to under root three K T by M होता है। जब आप सिंपल समझो कि ये फॉर्मूला में v जो है वो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, T यहाँ पे टेम्परेचर, तो जैसे जैसे आप टेम्परेचर को इंक्रीज कीजिएगा वेलोसिटी क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो एक रूम टेम्परेचर पे वेलोसिटी शो किया ten to the power five metre per second. तो आप इसको अच्छे से लिख लीजिए। उसके बाद आप देखेंगे कि जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रेजेंस में रखेंगे कंडक्टर को तो कैसे मूवमेंट होगा उसका। तो फिलहाल आप इतना लिख लीजिए और याद रखिएगा कि इन the absence जो होते हैं उसका नेट एवरेज वेलोसिटी क्या होता है, जीरो होता है। बाकी स्पीड जो है आपको यहाँ पे दिखाया गया है। चलिए तो अब आगे हम बढ़ते हैं और अगला टॉपिक हमारा है Drift Velocity. Drift Velocity Hindi में इसको कहेंगे अपवाह वेग, है ना। एग्जाम में पूछा भी गया है अपवाह वेग क्या होता है, परिभाषित करें इसको। तो इस तरह से दो नंबर में क्वेश्चन आते हैं। तो अब तक के जो हम पढ़ रहे थे तो उसमें कंडक्टर के साथ हम कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड को अप्लाई नहीं किए। अब हम कंडक्टर के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे तो देखते हैं क्या होता है कि मान लो जैसे मेरे पास एक कंडक्टर है, और इस कंडक्टर में हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं। सपोज इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने का मतलब ये हुआ कि हम सीधा-सीधा इस कंडक्टर को ला करके एक बैटरी से जोड़ देते हैं। यहाँ पे मान लो प्लस और यहाँ पे मान लो माइनस है। तो अब ये प्लस है तो यहाँ पर का पोटेंशियल प्लस हो जाएगा, यानी कि हायर पोटेंशियल, और यहाँ पर का पोटेंशियल लोअर। तो प्लस का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे प्लस चार्जेस है और यहाँ पे माइनस चार्जेस है। तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, चालक के अंदर जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, वो प्लस की तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगा, यानी कि इसका जो इलेक्ट्रॉन है वो किधर भागना शुरू करेगा, प्लस की तरफ। और इसमें जो पॉजिटिव आयंस हैं, है ना, हालाँकि वो जैसे मान लो यहाँ पर से प्लस इलेक्ट्रॉन निकल गया तो यहाँ पे पॉजिटिव आयन बन जाएगा और वो माइनस के साथ अट्रैक्ट हो जाएगा। तो हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन की, कि अगर जब हम बैटरी से किसी चालक को जोड़ देते हैं, अब हम आ रहे हैं वहां पे कि जैसे हम एक तार खरीदे और तार को खरीद करके जब रखे थे तो उसमें क्या-क्या हो रहा था, ये अभी हम पहले वाले वीडियो में डिस्कस किए, अब इससे पहले डिस्कस किए ना हम। लेकिन अब उस तार को हम जब बैटरी से जोड़ देंगे और तार में जब धारा प्रवाहित होने लगेगी, अभी तो धारा प्रवाहित नहीं हो रहा था ना, अभी आई क्या आया था, जीरो आया था, लेकिन जब तार में धारा प्रवाहित होने लगेगी तो क्या होगा, तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स कैसे मूव करेंगे, है ना, अब इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट कैसा होगा। तो देखो बेसिकली कोई भी कंडक्टर हो तो उसमें पॉजिटिव आयंस नेगेटिव आयंस सब भरे होते हैं ना, यानी कि पॉजिटिव आयन इसको लैटिक कहा जाता है, है ना, लैटिक कहते हैं कहीं कहीं पे, जैसे पॉजिटिव आयन जिससे इलेक्ट्रॉन निकल के आ गया उसको कर्नल भी कहा गया, ठीक है, कर्नल। तो कई सारे लैटिक्स इसमें मतलब भरे हुए, भरे पड़े हैं, पॉजिटिव आयंस भी भरे पड़े हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी भरे पड़े हैं। अब यहाँ पे प्लस चार्ज जब जैसे ही हम अप्लाई करेंगे प्लस चार्ज यहाँ पे, तो ये वाला प्लस चार्ज क्या करेगा, इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उस इलेक्ट्रॉन पे ये प्लस चार्ज फोर्स लगाएगा, ठीक है। प्लस चार्ज क्या करेगा, इस इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगाएगा। तो जैसे इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगाएगा तो इलेक्ट्रॉन इधर भागना चाहेगा, किधर भागना चाह रहा है इलेक्ट्रॉन, इधर भागना चाह रहा। लेकिन इस इलेक्ट्रॉन पे थर्मल एनर्जी भी तो काम कर रहा है ना, यानी कि हीट एनर्जी जो मतलब ये हो रहा है, एनर्जी जो चेंजेस हो रहा, बाहर का टेम्परेचर कुछ और, अंदर का टेम्परेचर कुछ और, तो टेम्परेचर के वेरिएशन से जो एनर्जी क्रिएट हो रहा तो वो एनर्जी भी इस पे तो लगेगा। तो हो सकता है वो एनर्जी इलेक्ट्रॉन पे इधर लगा, यानी कि मान लो कि इधर लग रहा हो एनर्जी, तो फाइनली जो एनर्जी आया वो एनर्जी इधर आया। तो इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन सीधा सीधा मूवमेंट नहीं करता, ये इलेक्ट्रॉन ऐसे नहीं जा करके, इलेक्ट्रॉन बहुत ही तेजी से इधर आता है, क्योंकि जब हम फोर्स लगाते हैं तो उस इलेक्ट्रॉन पे एक्सेलरेशन आ जाएगा, क्योंकि हम जिस बॉडी पे फोर्स लगाएंगे उसमें एक्सेलरेशन आएगा। ये तो हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं कि कहीं पर भी फोर्स लगाएंगे तो उस पर कितना आएगा, क्या आएगा, एक्सेलरेशन आएगा, और वो एक्सेलरेशन कितना होता है, ए बराबर एफ बाई एम होता है। तो ए बराबर यहाँ पे देखें तो हम किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में, किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई चार्ज पे अगर हम फोर्स लगाते हैं या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण जो उस चार्ज पे फोर्स लगता है वो कितना फोर्स लगता है, क्यू इंटू ई लगता है। अब यहाँ पे चार्ज की जगह पे हम इलेक्ट्रॉन ले लें तो इलेक्ट्रॉन पे कितना फोर्स लगेगा, तो एफ बराबर ई ई लगेगा।
तो एक ही बात करें कि इस इलेक्ट्रॉन का एक्सेलरेशन कितना होगा, तो ई ई बटा कितना हो जाएगा एम, जहां ई मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड है जो इस पे हम अप्लाई किए हैं बाहरी इलेक्ट्रिक फील्ड बैटरी के द्वारा। क्लियर है यहां तक? तो इलेक्ट्रॉन पे जो एक्सेलरेशन आया है वो एक्सेलरेशन कितना आया, ई ई बटा एम। और ये एक्सेलरेशन लेकर के इलेक्ट्रॉन एकदम खुश होकर के, है ना, ये इलेक्ट्रॉन इधर जाता है, बहुत तेजी से जाता है, मतलब तो हम बिंदास है ना, हमको कोई मार्गदर्शन मिल गया है, है ना, मतलब हम अब गंगा नहा लिए हैं, ऐसा वाला विचार आता है इलेक्ट्रॉन को, क्योंकि ये बैटरी इस पे लगातार फोर्स लगा रही है, मतलब एनर्जी ल-, देती है, रोटेट करवाती है। तो ये यहाँ पर प्लस चार्ज फोर्स लगा रहा है इस पे और इलेक्ट्रॉन बहुत ही तेजी से आता है, लेकिन ये तेजी बहुत ही कम टाइम के रहता है। मतलब कि ये इलेक्ट्रॉन ऐसे आया और आने के बाद यहाँ पर जो लैटिक है या फिर कर्नल कह ले, तो ये लैटिक से टकराता है, यानी कि बहुत तेजी से इलेक्ट्रॉन आया और आने के बाद जैसे इस लैटिक से टकराता है, लैटिक के पास पॉजिटिव होते हैं ना, ये पॉजिटिव चार्ज मान लो, या जो कर्नल होते हैं उसके पास पॉजिटिव चार्ज होता है, तो इसके पास पॉजिटिव चार्ज है, ये इधर खींच लिया है ना, इसके पास नेगेटिव चार्ज, तो एकदम आया इधर तेजी से टकराने के बाद अपना वेलोसिटी ये जीरो कर लेता है, इसका स्पीड जीरो हो जाता है, एक्सेलरेशन भी खत्म, जीरो। तो ये आया, आने के बाद इससे टकरा गया। अब टकराने के बाद हो सकता है फिर ये इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लग रहा होगा, इधर फोर्स लग रहा होगा इधर, तो मान लो कि ये इलेक्ट्रॉन ऐसे भी मूव कर गया है ना, मान लो इधर इलेक्ट्रॉन मूव कर गया, फिर इस पे फोर्स लगा तो फिर ये इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर लिया, ठीक है। तो अभी भी इलेक्ट्रॉन सीधा सीधा मूव नहीं करता है, लेकिन दोनों में फर्क ये है कि इससे पहले वाले में इलेक्ट्रॉन पे कोई बाहरी फोर्स नहीं लग रहा था, है ना, कोई इलेक्ट्रिक फोर, इलेक्ट्रिक फील्ड उस पर कोई फोर्स नहीं लगा रहा था। लेकिन यहाँ पे क्या है कि अब इलेक्ट्रिक फील्ड इस पे फोर्स लगाती है तो इलेक्ट्रॉन टकराते हुए ना, मार पीट खाते हुए भी ना, मारते लड़ते झगड़ते इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ता है ना, बहुत तेजी से तो आगे नहीं बढ़ता है, बहुत ही स्लो स्लो आगे बढ़ता है। अब इसकी जो स्पीड हो जाती है ना, यानी कि इसका जो वेलोसिटी समझ लो, वेलोसिटी जो इसका होता है, अब इसका वेलोसिटी जीरो नहीं होता है, इसका वेलोसिटी लगभग ten to the power minus four metre per second हो जाता है। इसका वेलोसिटी कितना होता है, ten to the power minus four metre per second से ये चलता है। मतलब इसको अगर हम यहाँ पे दिखाएं कि इलेक्ट्रॉन कैसे चलता होगा, तो मान लो कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से चलना शुरू किया और ये इलेक्ट्रॉन सपोज इधर जाना चाह रहा है, किधर जाना चाह रहा है, इधर सीधा सीधा जाना चाह रहा है, बट इसको सीधा सीधा जाने तो मिलता नहीं, क्योंकि इधर कोई, कोई ना कोई लैटिक होगा, है ना, प्लस चार्ज होगा, ये मान लो प्लस चार्ज है तो ये इसको इधर खींच लिया। उसके बाद सपोज यहाँ पे प्लस चार्ज होगा तो इलेक्ट्रॉन फिर आगे बढ़ना चाहा तो फिर इलेक्ट्रॉन को ऐसे खींच लिया, है ना। फिर मान लो कि यहाँ पे कोई प्लस चार्ज होगा तो वो इसको इधर खींच लिया और उसके बाद फिर इलेक्ट्रॉन फिर से आगे बढ़ना चाहा तो ये इधर बढ़ा। तो मतलब इलेक्ट्रॉन स्टार्ट किया था यहाँ से और एंडिंग किया यहाँ पे। तो अब इसका जो है टाइम तो बहुत लगा होगा, यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ आया, यहाँ से यहाँ आया, फिर यहाँ से यहाँ बढ़ा गया। तो स्टार्ट किया था यहाँ से, क्योंकि वेलोसिटी हम कैसे फाइंड करते हैं, तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो यहाँ से स्टार्ट किया है और यहाँ पे एंडिंग किया, तो यहाँ से यहाँ तक का हम लोग डिस्टेंस मेजर कर लेते हैं। मान लो एल है, टाइम कुछ ना कुछ लगा होगा, है ना, तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है, जिसके कारण इसकी वेलोसिटी क्या होती है, बहुत ही कम हो जाती है। तो बेसिकली हम आपको समझाना चाह रहे थे कि इलेक्ट्रॉन पे जब हम कोई कंडक्टर पे बाहरी सोर्स से बैटरी लगाते हैं तो इलेक्ट्रॉन सीधा सीधा नहीं चलता, वो भी एकदम घूमते घूमते जाता है, लेकिन वो आगे बढ़ता है, घूमते घूमते भी जाता है, लेकिन क्या होता है, वो आगे बढ़ता है। और फिर वैसे मान लो कि इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बढ़ने के बाद फिर आगे जाने के बाद इधर गया होगा, फिर इधर गया होगा, फिर इधर आया होगा, फिर आगे बढ़ा होगा, फिर ऐसे गया, ऐसे गया, आगे, मतलब जैसे मर्जी वैसे सोच लो ना, टेढ़ा कुबड़ा कुछ, कुछ भी सोच लो, ठीक है, वैसे करके ये आगे बढ़ते रहता है और पूरे कंडक्टर में मूव करता है। और जबकि सोचो कि कितना कम स्पीड से मूव कर रहा है, ten to the power minus four metre per second से, तो बहुत ही स्लोली स्लोली मूव करता है इलेक्ट्रॉन्स जब हम कंडक्टर में कोई बैटरी को लगा देते हैं तो, ठीक है। अच्छा, यहाँ से यहाँ तक तो बहुत तेजी से आता है, फिर आकर के इसका स्पीड जीरो, फिर यहाँ से यहाँ तक तेजी से, लेकिन हम वेलोसिटी की बात कर रहे हैं कि इसका वेलोसिटी कितना, स्पीड अब भी वैसी है, स्पीड वैसी है, स्पीड वही है टेन टू the power, क्योंकि यहाँ से बहुत तेजी से आता है। लेकिन वेलोसिटी की बात करें तो वेलोसिटी क्या होता है ना, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो यहाँ से तेजी से आया, आने के बाद यहीं पे तो आया, तो इनिशियल यहाँ, फाइनल यहाँ, तो यहाँ से यहाँ तक आने में उसको बहुत टाइम लग गया, तो इसलिए इसका स्पीड वेलोसिटी क्या होता है, बहुत कम हो जाता है, बट स्पीड अब भी वही है, ten to the power five, ten to power six metre per second. अच्छा, तो ये तो हो गया आपको कि पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन कैसे चलते हैं, वेलोसिटी क्या होता है इसका। अब कुछ और कि इलेक्ट्रॉन को एक जगह से निकल करके दूसरी जगह पे टकराने में, यहां से यहां तक के टकराने में जो समय लगता है, टक्कर के बीच, टक्कर के बीच लगा समय, इस टाइम को कहते हैं रिलैक्सेशन टाइम। क्या कहते हैं? रिलैक्स, मतलब यहां से यहां टकराया, फिर रिलैक्स हो गया, ठीक है, फिर एनर्जी लिया, फिर आगे बढ़ा, फिर रिलैक्स हो गया। अभी हम एक, एक एकदम बहुत अच्छा एग्जांपल देंगे, आपको दिखाएंगे, अगर आप वो चीज किए हैं अपनी लाइफ में, है ना, तो आपको ये एकदम फील हो जाएगा कि कैसे इलेक्ट्रॉन चलते हैं। तो पहले आप इस चीज को समझ लो कि यहां से यहां तक टकराने में जो लगा समय है उसको हम क्या कहते हैं, रिलैक्सेशन टाइम कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? Relaxation time, relaxation time. Hindi में इसको कहते हैं श्रांत काल, यानी कि दो टक्करों के बीच लगे समय को क्या कहते हैं, श्रांत काल कहते हैं। और यहां से यहां तक जो टक्कर के बीच का जो पाथ होता है ना, इस पाथ को, अ, मीन पाथ कहा जाता है, ठीक है, माध्यम mean path, free mean path, free mean path. इस पाथ को लेमडा से लिखा जाता है और श्रांत काल को टाउ से लिखते हैं।
तो ये आपको समझ में आ गया कि इलेक्ट्रॉन जो ऐसे करके मूव कर रहे हैं तो यहाँ से यहाँ तक जाने में जो टक्कर लगने में जो समय लगा वो समय क्या कहलाया, रिलैक्सेशन टाइम। और ये जो पाथ बनाया है उस पाथ की लंबाई को हम लेमडा से नापेंगे और पाथ को क्या कहते हैं, फ्री मीन पाथ कहते हैं। क्लियर हो गया। अब आपको एक एग्जांपल दिखाते हैं, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा, एकदम फील कर लेना। तो ठीक उसी तरह से इलेक्ट्रॉन मूव करता है। चलिए इसको नोट डाउन कर लो। हम्म, तो जैसे कि हम अभी बात, बात कर रहे थे ना कि जब हम किसी कंडक्टर को जोड़ देते हैं तो इलेक्ट्रॉन कैसे मूव करता है। तो अगर आप ये वाला झूला देखे हैं ना, इसको शायद <laughs> ब्रेक डांस कहते हैं, ब्रेक डांस। तो अगर ये वाला झूला पे अगर आप बैठे होंगे ना तो एकदम अच्छे से फील होगा कि कैसे इलेक्ट्रॉन मूव करता है। देखो ये झूला का जो टारगेट होता है ना कि ये झूला को मूव करना है, ऐसे करके घूमना है, चारों तरफ ऐसे घूमना है, ये इसका टारगेट है। लेकिन आप अगर इस पे बैठे होंगे तो आपको पता चल रहा होगा, बाहर से तो आप देखिएगा, बाहर से जो ऑब्जर्वर है उसको लगता है कि चलो भाई सब घूम रहा, ठीक है, उतना उसको पता नहीं चल पाता। लेकिन जो झूला पे बैठते हैं ना उसको पता चलता है कि मान लो कि अगर ये वाला डोली, अगर ये झूला का इस पार्ट पे हम अगर देखें, चर्चा करें, तो ये पार्ट एकदम सीधा सीधा नहीं घूमता है, है ना। इसका जो रियल टारगेट है झूला का कि इसको मूव करना, सर्कल में घूमना है। लेकिन अगर आप यहाँ पे बैठिएगा तो ये जैसी यहाँ से आगे जाएगा तो बहुत तेजी से जाएगा। अगर आप बैठे होंगे तो यहाँ से एकदम जाएगा, जैसे स्टार्ट होता है ना झूला तो एकदम बहुत तेजी से आगे जाएगा, और आगे जाने के बाद एकदम लगता है ना कि एकदम डिस्क ब्रेक जैसे कैसे होता है, एकदम जाके यहाँ से एकदम यहाँ से आया और रुक गया, और रुकने के बाद ऐसा हमको महसूस होता है कि एकदम पीछे आ रहा है ना, मतलब ऐसा। फिर ऐसा लगेगा कि एकदम फिर आगे बढ़ गया, एकदम एकदम कोना पे पहुँच गए, फिर ऐसा लगेगा कि एकदम बीच में आ गए, फिर ऐसा लगेगा कि हम यहाँ पे आ गए। जी समझ में आ रहा है आपको? अगर आप बैठे होंगे तो सच में ये चीज फील हो रहा होगा कि ऐसा ही होता है। ये गोल है, मतलब आसानी से नहीं, ऐसा तो कुछ है नहीं कि यहाँ पे बैठे और आराम से चारों तरफ हम घूम कर चले आए। जैसे ऐसा होता है कि बाइक पे बैठे या फिर बस में बैठे और बस वाला क्या किया, हमको गोल घुमा के लाके दे दिया, तो ऐसा नहीं होता है। ये झूला में ऐसा कुछ होता नहीं कि हम बैठे और गोल घूम करके चलाएँ। इसमें क्या होता है ना, यही तो मजा है ना ब्रेक डांस है ना, कि ब्रेक कर करके डांस करना। तो कहने का मतलब है कि यहाँ से एक बार इधर गया और इसका टारगेट है गोल घूमना ही, लेकिन ये गोल घूमता है सीधा सीधा नहीं, पहले यहाँ से यहाँ जाएगा, फिर यहाँ से यहाँ आएगा, फिर यहाँ से इधर जाएगा, फिर यहाँ से ऐसे आएगा, फिर ऐसे ऐसे ऐसे, और ऐसे करते करते ही हमको घुमाते रहता है। तो ठीक उसी तरह से इलेक्ट्रॉन भी ऐसे होता है कि उसका टारगेट है, मान लो ये कंडक्टर है तो उसका टारगेट है इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ आना है, लेकिन यहाँ से यहाँ सीधा सीधा नहीं आता है। ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तो आएगा, आने में कितना टाइम लग जाएगा उसको, क्योंकि इसकी स्पीड क्या है, वेलोसिटी क्या है, ten to the power minus four metre per second है। तो आप समझ सकते हैं कि इसका स्पीड, वेलोसिटी कितना नेगेटिव में जा रहा है, बहुत ही कम इसका स्पीड है, इसको यहाँ से यहाँ तक आने में बहुत टाइम लग जाएगा।
काफी टाइम लग जाएगा। और ये यहाँ से यहाँ तक डायरेक्ट सीधा सीधा पाथ पे नहीं जाता है, ये इलेक्ट्रॉन पहले इन्ने आएगा, फिर इन्ने जाएगा इधर, है ना, घूमते घामते फिर यहाँ पे फिर आगे बढ़ा थोड़ा सा, फिर इधर आएगा, फिर इधर जाएगा, फिर इधर जाएगा, फिर आगे बढ़ा, फिर फिर ऐसे जाएगा, ऐसे मूव करते करते वो फिर यहाँ पे पहुंचता है। और यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में काफ़ी टाइम लग जाता है। आप ये वाला वेलोसिटी को देख करके अगर मान लो कि इसकी लंबाई वन मीटर है तो देखो कितना टाइम लगेगा इसको जाने में। अगर हम टाइम फाइंड करें तो क्या हो जाएगा टाइम, यानी कि डिस्प्लेसमेंट अपॉन वेलोसिटी। तो डिस्प्लेसमेंट मान लो वन मीटर है और इसका वेलोसिटी कितना, ten to the power minus four. तो माइनस फोर जब ऊपर जाएगा तो प्लस फोर हो जाएगा, यानी टी बराबर ten to the power four second लग जाएगा। Ten to the power four second समझ में आ रहा है ना आपको? दस हजार सेकंड लगेगा एक मीटर के तार को क्रॉस करने में। एक इलेक्ट्रॉन्स को यहां से यहां तक एक मीटर, मतलब इतना बड़ा तार को, इलेक्ट्रॉन को यहां से यहां तक जाने में कितना सेकंड लग जाएगा? दस हजार सेकंड। अब इसको आप घंटा में कन्वर्ट कर सकते हैं, है ना। घंटा में कन्वर्ट करने के लिए कितना से डिवाइड करना पड़ेगा? छत्तीस सौ से। तो दस हजार ten to the power four को आप छत्तीस सौ से डिवाइड कर लो तो इतना घंटा लग जाएगा एक इलेक्ट्रॉन को यहां से यहां तक एक मीटर के तार में जाने में इतना टाइम लग जाएगा। बहुत ही कम, मतलब यहां पर तो जो झूला जा रहा है, तो जैसे झूला में कैसे होता है कि आप यहां से यहां तक बहुत तेजी से जाते हैं, फिर ऐसा लगता है कि रुक जाते हैं अब, है ना, फिर यहां से वापस आते हैं, फिर ऐसा लगता है रुक जाता है। तो आपको यहां से एक चक्कर लगाने में वो कितना टाइम लगा देगा आपको, लेकिन आप अगर डायरेक्ट आते तो शायद कम टाइम लगता आपको। तो ठीक उसी तरह से इलेक्ट्रॉन भी होता है, और जिस स्पीड से, जिस वेलोसिटी से, ये जो वेलोसिटी है ना, जिस वेलोसिटी से इलेक्ट्रॉन आगे मूव करते हैं उसी वेलोसिटी को कहा जाता है Drift Velocity. अब आप खुद ही इमेजिन कर, इमेजिन कर पा रहे होंगे कि Drift Velocity बहुत ज़्यादा वेलोसिटी होता है या बहुत कम होता है। तो आंसर है कि Drift Velocity क्या होता है, बहुत कम होता है। ये तो पहला हो गया। सेकंड नंबर में क्या हुआ कि ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट करते हैं या फिर कुछ और। तो आंसर है एक्सेलरेट नहीं करते हैं, क्योंकि ये एक्सेलरेशन तो करना चाहता है, यहां से तो एक्सेलरेशन, एक्सेलरेटेड मोशन से आता है, लेकिन फिर यहां पे एक्सेलरेशन इसका जीरो हो जाता है। फिर यहां से ये उठता है एक्सेलरेशन करने के लिए, लेकिन फिर इसका एक्सेलरेशन जीरो हो जाता है। तो ये एक्सेलरेटेड मोशन नहीं है, इसका एक्सेलरेशन कोई नहीं काम करता, लास्ट में एडजस्ट कर लेता है। और ये एक्सेलरेटेड नहीं बल्कि ड्रिफ्टेड मोशन है। कैसा मोशन है इसका? ड्रिफ्टेड मोशन, यानी कि बहना। ड्रिफ्ट को हिंदी में कहते हैं बहना। तो ये धीरे धीरे चलता है, कछुआ के छाल से चलता है, है ना, इस तरह से ये मूवमेंट करता है। क्लियर हो रहा? तो इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो ड्रिफ्टेड है, त्वरित गति नहीं। किसी चालक में इलेक्ट्रॉन की गति कैसी होती है, तो आंसर क्या लिखेंगे, अपवाहित गति होती है, ड्रिफ्टेड मोशन होता है इसका, है ना, एक्सेलरेटेड नहीं होता, क्योंकि इसमें एक्सेलरेशन क्या होता है, यहां से तो स्टार्ट किया फिर जीरो हो गया, फिर स्टार्ट किया फिर जीरो हो गया, तो इसका कोई एक्सेलरेशन रहा नहीं, ये एक्सेलरेट करके नहीं। अगर ये एक्सेलरेट करके जाएगा तो यहां से इलेक्ट्रॉन यहां पे आएगा तो इसका वेलोसिटी बढ़ते जाएगा, फिर यहां से आएगा तो बढ़ेगा, यहां से आएगा तो बढ़ेगा, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं, इसका वेलोसिटी कांस्टेंट है, ten to power minus four metre per second से चलता है, है ना। तो इसको, क्योंकि अगर Velocity बढ़ता तो यहाँ से आता आने में टाइम कम लगता, लेकिन टाइम तो देख रहे हैं बहुत ज़्यादा लग रहा है, ten to power four second लग जा रहा है, है ना। तो इसलिए ये एक्सेलरेटेड मोशन नहीं है, ये कैसा मोशन है, ड्रिफ्टेड मोशन है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज़ क्लियर आ रहा, क्लियर हो रहा होगा। और अगर जिसको क्लियर नहीं हुआ है तो एक बार जरूर बैठिएगा ब्रेक डांस पे, है ना। अगर ऑफलाइन कोचिंग चालू हो गया तो एक बार जरूर हम, अ, ले जाएंगे घुमाने के लिए, ठीक है। चलिए तो अब Drift Velocity को डिफाइन कर लेते हैं ताकि आप एग्जाम में आए तो क्वेश्चन लिख सकते हैं, है ना। तो Drift Velocity क्या है कि जब किसी चालक को विद्युत क्षेत्र से जोड़ा जाता है, मतलब कि अप्लाई नहीं जोड़ रहे हैं विद्युत क्षेत्र ला करके, यानी बैटरी से जोड़ रहे हैं, विद्युत क्षेत्र से जोड़ा जाता है, तब चालक में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन किसी निश्चित दिशा में किसी निश्चित दिशा में निश्चित वेग से, बंद कर दो प्रोजेक्टर, रुक, छोड़ दो एक मिनट, है ना, बंद कर दिया, हाँ ठीक है, छोड़ो। किसी निश्चित दिशा में, किस निश्चित दिशा में निश्चित वेग से गति करते हैं, अतः यह जिस वेग से गति करते हैं उसे अपवाह वेग कहते हैं। चलिए तो अपवाह वेग को इस तरह से डिफाइन कर लेंगे, और अपवाह वेग को VD से लिखा जाता है। अपवाह वेग को VD से सूचित करते हैं, है ना। आगे हम लोग अपवाह वेग का रिलेशन पढ़ेंगे कि Drift Velocity और इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या रिलेशन होता है, फिर Drift Velocity और इलेक्ट्रिक Current Density में क्या रिलेशन होता है, ये सब चीज़ भी हम लोग आगे देखेंगे। तो आज के पूरे लेक्चर में उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि किसी भी कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन कैसे मूव करते हैं without electric field and electric field के साथ में। तो जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड से जोड़ देंगे तो कैसे मूव करेगा, और जब इलेक्ट्रिक फील्ड से नहीं जोड़ेंगे तो कैसे मूव करेगा। लेकिन सिंपली वो जो मोमेंट है, जो जिग जैग अवस्था है, उसको हम फिगर में ना दिखा करके हम लोग जब पढ़ते हैं तो ये मान लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन कैसे चल रहा है, तो एकदम सीधा सीधा डायरेक्शन में चल रहा है, जबकि इतना भोला इलेक्ट्रॉन है नहीं, है ना, जितना हम लोग समझ लेते हैं ये इलेक्ट्रॉन जैसे तैसे जिग जैग अवस्था में चलता है, ठीक है। तो पढ़ने के लिए सिर्फ ये मान लिया जाता है कि इलेक्ट्रॉन सीधा मोशन कर रहा है।
तो अपवाह वेग आपको क्लियर हो गया। उम्मीद करते हैं कि आज का पूरा लेक्चर आपको समझ में आया होगा अच्छे से। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, है ना। आपका कमेंट जब आता है तो और अच्छा मतलब एनर्जी मिलता है, है ना, ताकि हम और अच्छे से वीडियो को बना पाए, है ना। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नए लेक्चर में।